हेलो फ्रेंड्स, DENIL CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी हिंदी इंग्लिश के आक्रमण क्लास 5 हमारे होने वाली है, जो आपके लिए रामबाण रहेगी। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस, सारा सब कुछ मैंने इसमें कवर किया है। आज शाम को 7 बजे RAJASTHAN HIGHCOURT LDC model paper first हम यूट्यूब पे करेंगे। 150 प्रश्न करेंगे और उन 150 प्रश्नों से हम कई प्रश्न कवर कर लेंगे। मार्केट में आपको जो बुक मिल रही है उसमें जो मॉडल पेपर आपके फर्स्ट दिया हुआ है वही आज हम सॉल्यूशन करने वाले हैं। और वो जो ऐप में आपको मॉडल पेपर फर्स्ट दिया हुआ है वो सेम ही है, उसका सॉल्यूशन हम आज यूट्यूब पर करने वाले हैं। जिन्होंने मार्केट से बुक अभी तक परचेज नहीं करी है वो कर लें। पूरे राजस्थान में बुक अवेलेबल है। अब और हमने बुक्स भिजवा दी है, जहाँ ख़त्म हो गई थी वहाँ भी और भिजवा दी हैं। जिनको ऑनलाइन परचेज करना है केवल 199 में आप model paper test series purchase कर सकते हैं। कंप्लीट कोर्स लेना है वो भी केवल अब 399 में कर दिया है। तो जल्द परचेज करें, ऑफर का फ़ायदा उठाएं। ये जो क्लास चल रही है इस क्लास की पीडीएफ आपको DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पर बिल्कुल फ्री मिलती है। शाम को इसकी पीडीएफ आपको मिल जाती है। जो ये चीज़ें करवा रहा हूँ ये रामबाण है, एग्जाम के लिए रामबाण रहेंगी, तो अच्छे से आपको इन सबको कवर करना है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले 5 इंपोर्टेंट पर्यायवाची शब्द हम देखेंगे। लक्ष्मण, लक्ष्मण को हम सुमित्रा नंदन बोलते हैं, सुमित्रा के पुत्र सुमित्रा नंदन बोलते हैं, सौमित्री बोलते हैं और शेषावतार बोलते हैं। लक्ष्मण को क्या बोला जाता है? सुमित्रा नंदन बोला जाता है, सौमित्री बोला जाता है, शेषावतार बोला जाता है। लक्ष्मण, सुमित्रा नंदन, साथ साथ बोलो, साथ साथ रिपीट करो, क्लास के साथ साथ ही हम याद भी करें। लक्ष्मण सुमित्रा नंदन है, सौमित्री है, शेषावतार है। सुमित्रा नंदन है, सौमित्री है, शेषावतार है। हाथ की बात करें, हाथ हस्त कर पाणी बाहु भुजा बोलते हैं। हाथ को क्या बोलते हैं? हस्त कर पाणी बाहु भुजा बोलते हैं। हाथ को हस्त कर पाणी बाहु भुजा आदि बोला जाता है। पानी है ये, पानी नहीं है, पानी, पानी भी हाथ को ही बोलते हैं। तो हस्त कर पाणी बाहु और भुजा किसको बोला जाता है? हाथ को बोला जाता है। हस्त कर पाणी बाहु भुजा। स्त्री काफी इंपोर्टेंट है, एग्जाम में बन सकता है। स्त्री नारी बोलते हैं, नारी बोला जाता है, तीय बोला जाता है, त्रिया बोला जाता है, अबला बोलते हैं, कामिनी बोलते हैं, सुंदरी, कोमलांगी और योशिता नारी को बोलते हैं। तो नारी, तीय, त्रिया, अबला, कामिनी, सुंदरी, कोमलांगी और योशिता नारी को बोला जाता है। जिसमें तीय हो गया, त्रिया हो गया, कामिनी हो गया, कोमलांगी हो गया, योशिता हो गया, ये तो काफ़ी इंपोर्टेंट भी है।
उदर की बात करें, जठर बोलते हैं, पेट बोलते हैं, तुंद बोलते हैं। जठर, पेट, तुंद बोला जाता है। उदर का जठर इंपोर्टेंट है, जठर बोलते हैं, पेट बोलते हैं और तुंद बोलते हैं। जठर इसमें इंपोर्टेंट हो जाएगा। शत्रु की बात करें, अमित्र बोलते हैं, अमित्र बोलते हैं, अरि बोलते हैं, अरि। जैसे हम पर्यायवाची शब्द पढ़ते हैं ना, मुरारी, मुर प्लस अरि से मुरारी बन गया। मुर प्लस अरि मतलब जो मुर राक्षस है उसका शत्रु मुरारी, तो मुर प्लस अरि से क्या बना, मुरारी। तो अरि का मतलब शत्रु होता है, दुश्मन बोलते हैं, रिपु बोलते हैं, विपक्षी बोलते हैं, अराती बोलते हैं। तो शत्रु अरि हो जाएगा, विपक्षी हो जाएगा, अराती हो जाएगा, दुश्मन हो जाएगा। रिपु इंपोर्टेंट है, रिपु बोलते हैं। अमित्र, अरि, दुश्मन, रिपु, विपक्षी और अराती, ये बोला जाता है। पांच पर्यायवाची शब्द हमने देख ली। पांचवी क्लास है तो पांच गुणा पांच पच्चीस इंपोर्टेंट पर्यायवाची शब्द हो जाते हैं। एग्जाम तक लगभग भी हम नोटिस करें, लगभग ही हम देखें तो हमारी तीस DAILY DOSE की क्लासेस हो जाएंगी। तीस गुणा पाँच डेढ़ सौ, मतलब डेढ़ सौ पर्यायवाची शब्द आप सीख लोगे। ऐप में मैंने जो पर्यायवाची शब्द करवा रखे हैं वो आपने किए, उनमें से जैसे आपने वहाँ डेढ़ सौ है, यहाँ से भी वहाँ कुछ नए नए और मिल जाएंगे। इस क्लास में देखोगे थोड़ा और नए नए कुछ मिलेंगे, अच्छे अच्छे और मिलेंगे, तो आराम से आपके दो सौ तक पर्यायवाची शब्द कवर हो जाएंगे, जो काफ़ी अच्छे रहते हैं। इतना पर्यायवाची शब्द करने के बाद तो अच्छा खासा सेंस हमारे डेवलप हो जाता है, अच्छी सारा सब कुछ हम सीख लेते हैं। दस विलोम शब्द की बात करेंगे, विलोम शब्द तो एग्जाम तक काफ़ी सारे कर लेंगे हम, तीन सौ तक पहुंच जाएंगे। सत्य का असत होता है, सत मतलब सत्य होता है, सत का असत, असत्य, सत का मतलब सत्य होता है तो असत्य हो जाएगा। सत हम सत्य या सच को बोलते हैं, सत असत, सत का असत्य हो जाएगा। रुग्ण का स्वस्थ हो जाएगा, रुग्ण मतलब जो कोई बीमार होता है उसको बोलते हैं, स्वस्थ या निरोग हो जाएगा, रुग्ण स्वस्थ या निरोग हो जाएगा। अभी जैसे जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ चीज़ें आपको ऐसे लगेंगी ये तो काफ़ी आसान है, कर लेंगे। अच्छे से ढंग से याद नहीं करोगे एग्जाम में ऑप्शन में कंफ्यूज हो जाओगे, इसलिए अच्छे से आपको याद करने हैं। हाथों हाथ आपके शब्द के साथ साथ विलोम शब्द हाथों हाथ आना चाहिए। मनुज का दनुज होता है, मनुज मनुष्य, दनुज राक्षस, तो मनुज का विलोम शब्द क्या होता है? दनुज होता है, मनुज दनुज होता है। मृषण का रुक्ष होता है, मृषण की बात करें मुलायम होता है, रुक्ष का मतलब रूखा होता है, मृषण रुक्ष होता है, मृषण का रुक्ष होता है।
भ्रांत का निभ्रांत होता है, भ्रांत भ्रम में पड़ा हुआ, घबराया हुआ निभ्रांत हो जाता है। भ्रांत का निभ्रांत हो जाता है, भ्रांत भ्रम में पड़ा हुआ, कोई घबराया हुआ हो उसका निभ्रांत हो जाता है। मूक का वाचाल होता है, कोई तो मूक है गूंगा, कोई वाचाल है जो काफी बोलता है, तो मूक वाचाल हो जाता है, मूक का वाचाल हो जाता है। ग्रस्त का मुक्त हो जाता है, ग्रस्त किसी को जैसे पकड़ा हुए हैं ग्रस्त बोल सकते हैं, मुक्त जो मुक्त है ग्रस्त का मुक्त हो जाता है। का पुरुष का सुपुरुष हो जाता है, का पुरुष कायर डरपोक सुपुरुष, का पुरुष का सुपुरुष हो जाता है। उपमान, जिसकी उपमा की जाए उपमान, और उपमेय उपमा दिए जाने योग्य उपमेय, तो उपमान का उपमेय हो जाता है। धूम निर्धूम, धूम मतलब धुआं, निर्धूम हो जाता है, धूम निर्धूम हो जाता है। तो ये जो दस विलोम शब्द हमने देखे हैं, मैं शब्द बोलूंगा, मेरी तरफ ही देखना है और विलोम शब्द आपको बोलना है, ताकि हाथों हाथ दस के दस हमारे याद भी हों। सत असत हो जाएगा, सत का असत हो जाएगा। रुग्ण का स्वस्थ हो जाएगा, निरोग हो जाएगा, रुग्ण स्वस्थ निरोग। मनुज दनुज, मनुज दनुज। मृषण, मृषण इंपोर्टेंट है, मृषण का रुक्ष हो जाएगा, मृषण का रुक्ष हो जाएगा। भ्रांत निभ्रांत, भ्रांत निभ्रांत। मूक, मूक का वाचाल हो जाएगा। ग्रस्त का, ग्रस्त का मुक्त हो जाएगा, ग्रस्त का मुक्त हो जाएगा। का पुरुष का सुपुरुष हो जाएगा, का पुरुष सुपुरुष। उपमान का उपमेय हो जाएगा। धूम का निर्धूम हो जाएगा, धूम निर्धूम हो जाएगा। अच्छा, कई स्टूडेंट कमेंट्स कर रहे हैं कि सर करंट अफेयर भी साथ में लो, जीके के कुछ क्वेश्चंस भी साथ में लो। देखो आज शाम को सात बजे मॉडल पेपर करेंगे, मॉडल पेपर एक दिन छोड़ के एक दिन कराऊंगा। कल मैं बता दूं, कल आपके जीके के टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस में लूंगा, जीके भी ले लूंगा, करंट अफेयर भी उसमें इंक्लूड कर लूंगा। ऐसे एक दिन मॉडल पेपर हो जाएगा, एक दिन जीके के सौ क्वेश्चन हो जाएंगे। हिंदी इंग्लिश DAILY DOSE हमारी चली रही है, इस तरह से हम एग्जाम तक चलते रहेंगे। तो हिंदी इंग्लिश भी हो जाएगी, आपके करंट अफेयर भी हो जाएगा, जीके भी हो जाएगा, मॉडल पेपर भी चलते रहेंगे, सारी चीज़ें सीक्वेंस से हम करते रहेंगे। अनेकार्थक शब्दों की बात करें, अनेकार्थक का मतलब होता है जिनके एक से ज़्यादा अर्थ निकलते हों उन्हें हम अनेकार्थक शब्द कहते हैं। जैसे प्राण की बात करें, प्राण मतलब प्राणवायु होता है, जीव होता है, ईश्वर होता है और ब्रह्मा हो जाता है। तो प्राण, प्राणवायु, जीव, ईश्वर और ब्रह्मा हो जाता है। अनेकार्थक शब्द मतलब एक से ज़्यादा अर्थ निकलते हैं, तो अनेकार्थक शब्द आसानी से याद नहीं होंगे। कोशिश करना लिख लिख कर इनको अच्छे से आप याद कर पाओ, लिख लिख कर अच्छे से याद करो। वैसे भी अनेकार्थक शब्द जैसे मैंने एक में पचास करवाए थे, अभी आपके चल रहे हैं, ये पचास साठ आप याद कर लोगे ना, ये इनफ है, इतने से काम चल जाएगा। और वैसे करने बैठ गए तो दो सौ ढाई सौ से काम नहीं चले। तो एक इतना कि हाँ इतना करना है, एक लेवल से लेके चलो कि इतना तो मेरे को करना है, उस हिसाब से चलोगे तो सारा कोर्स भी कर लोगे, अच्छे स्कोर कर लोगे। महावीर, महावीर हनुमान जी को बोलते हैं, महावीर जो शक्तिशाली होता है उसको बोलते हैं, और जो जैन तीर्थंकर थे महावीर स्वामी, तो महावीर हनुमान, महावीर शक्तिशाली हो जाता है और महावीर जैन तीर्थंकर हो जाएंगे। हनुमान शक्तिशाली, जैन तीर्थंकर। रश्मि किरण को बोलते हैं, रश्मि किरण को बोलते हैं, घोड़े की लगाम को बोलते हैं, रश्मि डोरी को भी बोलते हैं। तो रश्मि किरण, घोड़े की लगाम और डोरी। रश्मि किरण, घोड़े की लगाम, डोरी। मान, किसी का मान करना, अभिमान करना, इज्जत करना। मान, किसी का अभिमान करना, इज्जत करना। नापतोल, पैमाना और मान क्रोध भी होता है, क्रोध भी होता है। तो मान, अभिमान, इज्जत, नापतोल, पैमाना और क्रोध हो जाएगा। अभिमान, इज्जत, नापतोल, पैमाना, क्रोध। सोम यम को बोलते हैं, सोम यम को बोलते हैं, सोम कुबेर को बोलते हैं, सोम चंद्रमा को भी बोलते हैं। सोमवार है, चंद्रमा का वार है, तो सोम चंद्रमा को भी बोलते हैं। सोमवार हो गया, चंद्रमा हो गया, अमृत हो गया, वायु हो गया, जल हो गया और स्वर्ग हो गया। तो सोम, यम, कुबेर, चंद्रमा, सोमवार, अमृत को भी बोलते हैं, अमृत भी इंपोर्टेंट है। वायु, जल और स्वर्ग हो जाएगा। और सोम अनेकार्थक में काफ़ी इंपोर्टेंट भी है। सोम हो गए, सरंग, सारंग हो गए, ये कई बार पूछे जाते हैं। तो सोम, यम, कुबेर, चंद्रमा, सोमवार, अमृत, वायु, जल और स्वर्ग हो जाएगा। वाक्यांश के लिए एक शब्द देखते हैं। वाक्यांश के लिए एक शब्द मैं दस इसलिए ले रहा हूं क्योंकि पिछली बार हमारे लगभग आठ वाक्यांश के एक शब्द पूछे गए थे और आठ का मतलब होता है आठ दूनी सोलह, सोलह नंबर। इसलिए मैंने सोचा कि वाक्यांश के एक शब्द तो हम दस ही करेंगे, डेली दस करेंगे, ताकि एग्जाम तक तीन सौ के आसपास हमारे कवर हो जाए और अच्छे अच्छे कवर करेंगे।
सक्रिय इधर उधर घूमने वाला, सक्रिय इधर उधर घूमने वाला चरिष्णु बोलते हैं। सक्रिय इधर उधर घूमने वाला क्या कहलाता है? चरिष्णु कहलाता है, उसे हम चरिष्णु कहते हैं। समुद्र से संबंधित आग बड़वानल या बड़वाग्नि कहलाती है। समुद्र से संबंधित आग बड़वानल या बड़वाग्नि कहलाती है, बड़वानल या बड़वाग्नि कहलाती है। पेट से संबंधित आग जठरा नल कहलाती है, लास्ट में नल लगाना है। पेट से संबंधित आग जठरा नल कहलाती है, जठरा नल कहते हैं। जंगल में लगने वाली आग दावाग्नि, दाव जंगल को बोलते हैं, दाव प्लस अग्नि से क्या शब्द बन गया? दावाग्नि बन गया। दावाग्नि का मतलब जंगल में लगने वाली आग, दावानल या दावाग्नि जिसे हम बोलते हैं। तो जंगल में लगने वाली आग दावाग्नि शब्द बन गया। पूरे विश्व में व्याप्त आग विश्व, विश्व, विश्वानल शब्द बन गया। विश्व से वैश्वानल हम बोलेंगे तो पूरे विश्व में व्याप्त आग वैश्वानल कहलाती है। और ऐसे ही हम बात करें, जो इधर उधर हिल रहा हो उसे क्या बोलेंगे? जो इधर उधर हिल रहा हो उसे दोलायमान बोलेंगे। जो इधर उधर हिल रहा हो दोलायमान बोलेंगे, दोलायमान उसे बोला जाता है। कहने या व्यक्त करने का इच्छुक विवक्षु कहलाता है। कहने या व्यक्त करने का इच्छुक विवक्षु कहलाता है, विवक्षु से हम बोलते हैं। वह स्त्री जिसका पति मर गया हो विधवा कहलाती है, विधवा उसे हम बोलते हैं। वह पुरुष जिसकी पत्नी मर गई हो, ऐसा व्यक्ति पुरुष जिसकी पत्नी मर गई हो विदुर कहते हैं, विदुर कहते हैं उसे। आवश्यकता से अधिक बरसात अतिवृष्टि कहलाती है, आवश्यकता से अधिक बरसात अतिवृष्टि कहलाती है। देखो इसमें जो वाक्यांश के एक शब्द मैंने लिए हैं, सात से आठ तो ऐसे लिए हैं जो आपने पहली बार ही सुने होंगे और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। देखो कंटेंट जो मैं आपको करवा रहा हूँ या आपकी जो क्लास होती है लगभग पैंतालीस मिनट के आसपास की क्लास, इसमें मेरे को क्लास तैयार करने में तीन से चार घंटे लग जाते हैं। आपके क्वेश्चन सेलेक्ट करना, इसको तैयार करना, और ये सारा सब कुछ कंटेंट आपके लिए फ्री रहता है। इसलिए आपको करना क्या है, जितना ज़्यादा उसके उसको शेयर ज़रूर किया करें। शेयर आप करोगे मैं और अच्छा आपके लिए करूंगा, तो कोशिश करें जहां जितना ज़्यादा उसके आप शेयर ज़रूर किया करें। ये जो वाक्यांश के दस हमने शब्द देखे हैं, अब आपको आंसर बोलना है, सबका मेरी तरफ देखना, आंसर बोलना है। सक्रिय इधर उधर घूमने वाला क्या कहलाता है? सक्रिय इधर उधर घूमने वाला क्या बोलेंगे? चरिष्णु बोलेंगे। क्या बोलेंगे? चरिष्णु से हम बोलेंगे, चरिष्णु बोला जाएगा। समुद्र से संबंधित आग क्या कहलाती है? समुद्र से संबंधित आग तो बड़वानल कहलाती है, बड़वानल या बड़वाग्नि उसे हम कह सकते हैं। पेट से संबंधित आग, पेट से संबंधित आग तो जठरानल कहलाती है।
जंगल में फैलने वाली आग तो जंगल में फैलने वाली आग दावाग्नि कहलाती है। पूरे विश्व में व्याप्त आग वैश्वानल कहलाती है, वैश्वानल। जो इधर उधर हिल रहा हो उसे दोलायमान बोलते हैं, दोलायमान बोला जाता है। कहने या व्यक्त करने का इच्छुक, कहने या व्यक्त करने का इच्छुक तो विवक्षु कहलाता है। कहने या व्यक्त करने का इच्छुक विवक्षु कहलाता है। वह स्त्री जिसका पति मर गया हो, काफी आसान है, विधवा। और वह पुरुष जिसकी पत्नी मर गई हो उसे तो विदुर बोलते हैं। आवश्यकता से अधिक बरसात तो अतिवृष्टि, और बिल्कुल ही बरसात न होना, एकदम सूखा पड़ जाना, अनावृष्टि कहलाता है। दस वाक्यांश के एक शब्द देखे। अब बात करेंगे दस मुहावरे और लोकोक्तियों के बारे में। टेढ़ी खीर होना, कठिन काम होना। आईएएस एग्जाम पास करना टेढ़ी खीर है। हाईकोर्ट एलडीसी पास करना टेढ़ी खीर नहीं है। अंतिम जो समय तीस दिन बचे उसमें भी अगर आप ढंग से अच्छे से चल लोगे ना, दस बारह घंटे डेली निकालोगे सीक्वेंस से, जो जो आपको बार बार बोलता रहा हूँ ये करना है, ये करना है, ये करना है, वो कर लिए, कर लोगे। और जो स्टूडेंट कर लेंगे, ले जाएंगे सिलेक्शन वो। तो ये टेढ़ी खीर नहीं है। आईएएस पास करना टेढ़ी खीर हो सकता है, हाईकोर्ट एलडीसी पास करना टेढ़ी खीर नहीं होगा। तो टेढ़ी खीर होना, कठिन काम होना। भैंस के आगे बीन बजाना, मूर्ख व्यक्ति को उपदेश देना निरर्थक होता है। कई कई स्टूडेंट, लाखों स्टूडेंट्स को मैं बार बार बोलता हूं पढ़ लो, पढ़ लो, पढ़ लो। कई कई तो ऐसे हैं जो नहीं सुनेंगे, क्योंकि भैंस के आगे बीन बजाने से कुछ नहीं होने वाला है। जिनको नहीं सुनना वो नहीं सुनेंगे, और जिनको सुनना है, सीरियस लेना, वो सीरियस ले जाएंगे, सिलेक्शन भी ले जाएंगे। तो भैंस के आगे बीन बजाना, मूर्ख व्यक्ति को उपदेश देना निरर्थक होता है। उंगली पकड़कर प्रकोष्ठ पकड़ना, शुरू में थोड़ा सा सहारा प्राप्त कर फिर सहारा देने वाले पर पूरा अधिकार ही जमा लेना। बोलते हैं ना, उंगली पकड़ के पूरा हाथ ही पकड़ लिया। हम बोलते हैं ना कहावतों में कि उंगली पकड़ते पकड़ते पूरा हाथ ही पकड़ लिया, मतलब थोड़ा सा सहारा लेके फिर उसने पूरा सब कुछ ही उसको कंट्रोल में ले लिया हो। तो उंगली पकड़कर प्रकोष्ठ पकड़ना, शुरू में थोड़ा सा सहारा प्राप्त कर फिर सहारा देने वाले पर पूरा अधिकार जमा लेना, उसे हम बोलते हैं। आस्तीन का सांप धोखेबाज साथी। आस्तीन का सांप बोलते हैं ना, ये तो आस्तीन का सांप निकला, इस पे तो पूरा भरोसा था मेरे को, ये धोखा नहीं देगा, धोखेबाज साथी निकला, आस्तीन का सांप निकला, सोचा नहीं था यार मेरे साथ ऐसे कर देगा ये, आस्तीन का सांप धोखेबाज साथी हो जाएगा। श्री गणेश करना, किसी कार्य का शुभारंभ करना। जैसे हम पढ़ना भी शुरू करते हैं तो कॉपी के ऊपर ही ऊपर क्या लिखते हैं, श्री गणेश, मतलब कार्य का शुभारंभ करते हैं तब श्री गणेश, कार्य अच्छा रहता है। वैसे भी भगवान का नाम लेना तो अच्छा ही होता है, बुरा नहीं होता। तो श्री गणेश करना, कार्य का शुभारंभ कर देना, उसे हम श्री गणेश करना कहते हैं।
घाट घाट का पानी पीना, विभिन्न स्थानों पर घूमकर अनुभव प्राप्त करना। जैसे कई कई स्टूडेंट को पूछते हैं, यार इंग्लिश तो सबकी कमज़ोर है, तेरी अच्छी कैसे है? तो बोलता घाट घाट का पानी पिया है। बोले कैसे हैं? बोले मैंने एसएससी का भी दिया है, बैंक का एग्ज़ाम भी दिया है, जितने एग्ज़ाम होते हैं राजस्थान के जितने एग्ज़ाम होते हैं सबका दिया, सब में अलग अलग इंग्लिश आती है, तो इसलिए मेरी अच्छी प्रैक्टिस हो गई। कहीं से क्या सीखा, कहीं से क्या सीखा, कहीं से क्या सीखा, घाट घाट का पानी पी लिया, इसलिए अनुभव प्राप्त हो गया। घाट घाट का पानी पीना, विभिन्न स्थानों पर घूम घूम कर अनुभव प्राप्त करना, अनुभव कैसे भी प्राप्त किया जा सकता है। जड़ जमाना, मजबूत हो जाना, जड़ जमाना, मजबूत हो जाना। जैसे मुकेश अंबानी अपने बिजनेस में जड़ जमा चुके हैं, मजबूत हो चुके हैं, अब वो पीछे नहीं हट सकते, अब उन्हें कोई गिरा नहीं सकता, क्योंकि जड़ अच्छे से जम गई है। वैसे भी कोई पेड़ होता है बहुत बढ़ जाता है, जड़ उसकी जम गई, फिर वो आसानी से गिरेगा नहीं, काफ़ी मजबूत हो जाता है। और स्टडी के फील्ड में भी आपने देखना, कई इतना पढ़ लेते हैं कि उनकी अच्छे से जड़ जम चुकी है, सिलेक्शन के करीब होते हैं, सिलेक्शन ले जाते हैं। क्यों? स्टडी में इतना उनको नॉलेज मिल चुका है, अनुभव प्राप्त कर चुके हैं। बालू से सॉरी पानी पी पी कर कोसना, बहुत अधिक बुराई करना। पानी पी पी कर कोसना, किसी की बहुत अधिक बुराई करना, उसे बोलते हैं पानी पी पी कर उसको कोसे जा रहा है, मतलब बहुत अधिक उसकी बुराई करे जा रहा है। बालू से तेल निकालना, असंभव कार्य करना। बालू से तेल निकालना, असंभव कार्य करना। अंतिम एक महीने का समय एग्जाम का बचा है, किसी ने नहीं सोचा था कि ये अमित नाम का लड़का ये सिलेक्शन ले जाएगा, इसको तो कुछ भी नहीं आता। लेकिन अमित ने क्या किया, अंतिम जो एक महीना बचा उसमें पंद्रह पंद्रह सोलह सोलह घंटे पढ़ के हिंदी इंग्लिश जी के करंट अफेयर सबको समय देकर बालू से तेल निकालने वाला कार्य कर दिया, असंभव कार्य कर दिया। सोचा नहीं था ये कर देगा, लेकिन कर दिया। तो बालू से तेल निकालना, असंभव कार्य करना। पेट में डाढ़ी होना, दिखने में तो सीधा साधा है लेकिन चतुर होना, चालाक होना, उसको क्या बोलते हैं? पेट में डाढ़ी होना, चतुर होना, चालाक होना। जैसे किसी को भरोसा नहीं होता, यार ये तो एकदम सीधा साधा लग रहा है, सिंपल सा लग रहा है, लेकिन पेट में डाढ़ी है भाई साहब, मतलब चालाक है, चतुर है। मुहावरे और लोकोक्तियां देखिए, शब्द शुद्धि देखेंगे। शब्द शुद्धि जैसे ही आती है, एक बात हमेशा बोलता आया हूं, शब्द शुद्धि लिख लिख कर प्रैक्टिस करोगे, हर शब्द की पांच बार प्रैक्टिस करोगे, एग्जाम में अच्छा होगा, एग्जाम में गलत नहीं करोगे। इच्छा होता है वो, इच्छा जिसे दृष्टि हम बोलते हैं, इच्छा, एक ही बड़ी मात्रा आती है, इच्छा बोला जाता है। शुद्ध शब्द क्या है? इच्छा। तो पांच बार लिखो इच्छा, प्रैक्टिस करो, इच्छा, दृष्टि। औद्योगिक नहीं होता, औद्योगिक होता है, ओ औद्योगिक, दो मात्रा आएंगी, औद्योगिक उसे हम बोलते हैं, औद्योगिक कहलाता है। ऐसे ही अध्यात्मक नहीं, आध्यात्मिक होता है। क्या बोलते हैं? आध्यात्मिक बोलते हैं, अध्यात्मक नहीं बोलते, आध्यात्मिक बोला जाता है। आध्यात्मिक शुद्ध शब्द है।
मुहूर्त की बात करें तो मुहूर्त होता है, मुहूर्त, मुहूर्त, ऊ की बड़ी मात्रा, हु में ऊ की बड़ी मात्रा आएगी, मुहूर्त उसे हम बोलते हैं, मुहूर्त। मैनेजर नहीं होता, मैनेजर होता है, मैनेजर नहीं मैनेजर, मैनेजर होता है, मैनेजर, दो मात्रा आएंगे, मैनेजर हम बोलेंगे। ब्रांच मैनेजर होता है वो, मैनेजर। नई दिल्ली, यह की मात्रा नहीं आएगी, ई की आएगी, नई दिल्ली बोलते हैं, नई ई आता है, ई की बड़ी मात्रा, नई दिल्ली शब्द बनेगा। ऐसे ही अथय वस्त्र नहीं होता, अथो वस्त्र होता है, अथय वस्त्र नहीं होता, अथो वस्त्र होता है। अनेकों, अनेकों कभी नहीं होता, अनेकों शब्द ही गलत है, अशुद्ध शब्द है, अनेक होता है, अनेक, अनेक लोग पहुंच रहे हैं, अनेक विद्यार्थी पहुंच रहे हैं, अनेक काम हो रहे हैं, अनेकों नहीं होता, अनेकों तो शब्द ही गलत हो जाएगा। तो अनेक शब्द की प्रैक्टिस करनी है। ऐसे ही अर्थात, अर्थात लास्ट में तय के हलंत भी लगेगा, अर्थात उसे हम बोलते हैं। और इमारत होता है, इमारत नहीं होता, ई की छोटी मात्रा ही आती है, बड़ी नहीं आती है, इमारत उसे हम बोलते हैं, इमारत छोटी मात्रा आती है। वापस ये दस शब्द बोल रहा हूँ। इच्छा कैसे लिखोगे? बड़ी मात्रा, इच्छा बड़ी मात्रा। औद्योगिक होता है, औद्योगिक, ओ की बड़ी मात्रा। ऐसे ही आध्यात्मिक, आध्यात्मिक। मुहूर्त, मुहूर्त है में ऊ की बड़ी मात्रा, मुहूर्त। मैनेजर क्या लिखेंगे? मैनेजर, दो मात्रा मैनेजर के, मैं, मैं में दो मात्रा, मैनेजर। नई दिल्ली, नई दिल्ली, ई की बड़ी मात्रा, नई दिल्ली। अथोवस्त्र होता है, अथवस्त्र नहीं, अथोवस्त्र। अनेक, अनेक। अर्थात तय के हलंत, अर्थात तय के हलंत। और इमारत, इमारत शब्द शुद्ध है। इंग्लिश की हमने बात करी, सॉरी हिंदी की हमने बात करी, इंग्लिश की अब हम बात करेंगे। और इंग्लिश में सबसे पहले टॉप टेन वन वर्ड लिए हैं। स्टूडेंट्स के कमेंट थे कि सर जब वन वर्ड बताओ, हिंदी में मीनिंग भी उनके साथ साथ बताते रहा करो, ताकि मैं हिंदी में उसका मतलब भी पता लगता रहे। तो इनके हिंदी के भी मैंने मीनिंग लिए हैं, जो जो आपको ऐसे लग रहा है थोड़ा सा हार्ड है, मतलब नहीं पता होगा, उसका हिंदी में भी मैंने साथ साथ ही लिख दिया है, ताकि आपकी प्रॉब्लम ना हो, समस्या ना हो, स्टूडेंट की समस्या नहीं होना चाहिए। One who always gets into trouble, जो हमेशा ही मुसीबत में पड़ेगा, मूर्ख आदमी जो हमेशा ही मुसीबत में पड़ेगा। ऐसे बोलते हैं ना कि ये तो उड़ता तीर ले ही लेगा, मुसीबत में कैसे नहीं, जैसे पड़ ही जाएगा। तो one who always gets into trouble is called scapegrace बोलते हैं, मूर्ख स्केप ग्रेस बोलते हैं, स्केप ग्रेस बोलते हैं। एक स्केप गोट भी होता है जो बलि का बकरा जिसे हम बोलते हैं, उसे स्केप गोट बोलते हैं। और ये हो जाएगा scapegrace, scapegrace. One who always gets into trouble is called scapegrace, मूर्ख व्यक्ति स्केप ग्रेस बोलते हैं।
A permanent military station is called cantonment बोलते हैं, छावनी जो होती है। A permanent military station is called cantonment बोलते हैं, छावनी, कैंटोनमेंट। स्पेलिंग भी ध्यान रखना, स्पेलिंग पे भी फोकस करना, कैंटोनमेंट बोलते हैं। A policy of extending a country's empire and influence, साम्राज्यवाद जिसे हम बोलते हैं, इंपीरियलिज्म बोला जाता है, इंपीरियलिज्म बोलते हैं, इंपीरियलिज्म साम्राज्यवाद, इंपीरियलिज्म बोलते हैं, इंपीरियलिज्म बोला जाएगा। A person who is reserved in speech, अल्पभाषी जिसे बोलते हैं, अल्पभाषी, कम बोलने वाला, अल्पभाषी, रेटिसेंट बोलते हैं, रेटिसेंट, रेटिसेंट बोलते हैं। That is corpse like, that is corpse like, शवतुल्य, मरा हुए व्यक्ति के समान है, तो इसे केडवरस बोलेंगे, केडेवरस बोला जाएगा, केडेवरस बोलेंगे। स्पेलिंग भी साथ साथ आप ध्यान रखना, केडेवरस बोलेंगे। वन वर्ड भी काफ़ी अच्छे अच्छे वन वर्ड लिए मैंने, काफ़ी अच्छे अच्छे वन वर्ड एग्जाम में मिल सकते हैं। जैसे ऐप में कितने सारे हैं आपके, ये हो गए, काफ़ी सारे हो जाएंगे। A woman who entertains guests, ऐसे बोलते हैं ना सत्कारिणी, अच्छे से जो मेहमान आते हैं उनका स्वागत करने वाली महिला, उसको होस्टेस बोलते हैं, होस्टेस बोलते हैं। A woman who entertains guests is called hostess, hostess उसे हम बोलेंगे जो एंटरटेन करती है गेस्ट को। A medicine which induces vomiting, a medicine, a medicine which induces vomiting is called emetic, emetic उसे हम बोलेंगे, इमेटिक बोलेंगे। साइंस ऑफ वेट मेट्रोलॉजी कहलाता है, science of weight is called metrology. Science of time horology, science of time horology. Science of the physical structure of the body is called anatomy, उसे हम एनाटॉमी बोलते हैं, एनाटॉमी बोला जाता है। दस वन वर्ड हमने कवर किए। हमारी कोशिश रहती है कि साथ साथ ही हमारी याद भी हों, तो मैं वापस रिपीट कर रहा हूं, आपको आंसर बोलना है। One who always gets into trouble is called, उसे तो स्केप ग्रेस बोलते हैं, मूर्ख होता है, क्या कहते हैं, स्केप ग्रेस बोलते हैं। और एक जो बलि का बकरा होता है उसे स्केप गोट बोलते हैं, स्केप गोट बोलते हैं। और ये स्केप ग्रेस है, scapegrace. A permanent military station is called, a permanent military station क्या कहलाता है, तो कैंटोनमेंट कहलाता है, छावनी, cantonment, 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 cantonment. Repeat करो, स्पेलिंग लिखो, अपने आप ही साथ साथ याद हो जाएगा।
A policy of extending a country's empire and influence, साम्राज्यवाद क्या बोलेंगे इंग्लिश में उसे हम? इंपीरियलिज्म बोलेंगे, इंपीरियलिज्म बोलेंगे, इंपीरियलिज्म कहलाएगा। स्पेलिंग भी साथ साथ आप प्रैक्टिस करना। A person who is reserved in speech, अल्पभाषी व्यक्ति क्या कहलाएगा? रेटिसेंट कहलाएगा, रेटिसेंट बोलेंगे। That is corpse like, शव तुल्य, मरे हुए व्यक्ति के समान है। केडेवरस कहलाता है, केडेवरस उसे हम बोल देंगे, C A D A V E R O U S, cadaverous कहलाएगा। A woman who entertains guests is called, जो मेहमानों का अच्छे से स्वागत करती हो, सत्कारिणी हो, होस्टेस बोलेंगे। होस्टेस क्या? Hostess. A woman who entertains guest is called hostess, सत्कारिणी। A medicine which induce vomiting, जिसे वोमिट होती हो, इमेटिक बोलेंगे, इमेटिक बोलते हैं। Science of weight, science of weight metrology, metrology कहलाती है। Science of time horology, horology बोलेंगे। Science of the physical structure of the body anatomy, क्या बोलेंगे? एनाटॉमी बोलेंगे। दस वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, पांच वोकेब देखते हैं। वोकेब भी अच्छी ली है मैंने, अच्छी वोकेब है, एग्जाम में बनने वाली वोकेब है, अच्छी अच्छी वोकेब आपको देखने को मिलेगी। जो स्टूडेंट समझते हैं इन चीज़ों को वो समझ जाएंगे। इमेंसिपेट एडजेक्टिव है। इमेंसिपेट क्या है? एडजेक्टिव है, मतलब मुक्त करना होता है। इमेंसिपेट का मतलब होता है मुक्त करना। इमेंसिपेट क्या होता है? मुक्त करना होता है। Deliver, discharge, free, liberate. Deliver बोल सकते हैं, डिस्चार्ज बोल सकते हैं, फ्री बोल सकते हैं, लिबरेट बोला जा सकता है। इमेंसिपेट एडजेक्टिव मुक्त करना, डिलीवर, डिस्चार्ज, फ्री और लिबरेट बोल सकते हैं। एंटोनिम्स की बात करेंगे, डिटेन हो जाएगा, कीप हो जाएगा, होल्ड हो जाएगा और इम्प्रिजन हो जाएगा। डिटेन रखना, कीप, होल्ड और इम्प्रिजन बोल सकते हैं। डिटेन, कीप, होल्ड, इम्प्रिजन हो जाएगा। वापस बोलते हैं, वापस सीखते हैं। इमेंसिपेट मुक्त करना, इमेंसिपेट एडजेक्टिव है, मतलब किसी को मुक्त कर देना, फ्री कर देना। हम बोल सकते हैं डिलीवर बोल सकते हैं, डिलीवर बोला जा सकता है, डिस्चार्ज बोल सकते हैं, लिबरेट बोल सकते हैं। एंटोनिम्स की बात करेंगे, डिटेन हो जाएगा, कीप हो जाएगा, होल्ड हो जाएगा और इम्प्रिजन हो जाएगा। इन्वेजन नाउन, आक्रमण। हमारी कौन सी क्लास चल रही है? आक्रमण क्लास ही तो चल रही है। तो इन्वेजन का मतलब आक्रमण होता है, इन्वेजन आक्रमण। अटैक, रेड, सीजर, एनक्रोचमेंट, अटैक बोल सकते हैं, रेड बोल सकते हैं, सीजर बोल सकते हैं और एनक्रोचमेंट बोल सकते हैं। एनक्रोचमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट शब्द भी हो जाएगा, एनक्रोचमेंट बोला जा सकता है। एंटोनिम्स की बात करें, विड्रॉल, रिट्रीट, सरेंडर। विड्रॉल बोल सकते हैं, रिट्रीट बोल सकते हैं, सरेंडर बोला जा सकता है। विड्रॉल, रिट्रीट, सरेंडर हो जाएगा। लेसर अवकाश होता है, विश्राम होता है। लेसर एक नाउन है, L E I S U R E, leisure एक नाउन है, अवकाश, विश्राम बोल सकते हैं। हॉलीडे, फ्रीडम, ईज और रिलेक्शन हो जाएगा। हॉलीडे हो जाएगा, फ्रीडम हो जाएगा, ईज हो जाएगा, रिलेक्शन हो जाएगा। एंटोनिम्स की बात करें, लेबर, वर्क, रेस्ट्रिक्शन, इम्प्रिजमेंट हो जाएगा। लेबर, वर्क, रेस्ट्रिक्शन हो जाएगा और इम्प्रिजमेंट हो जाएगा। कैटालॉग का मतलब होता है सूची पत्र। कैटालॉग होता क्या है? सूची पत्र होता है। लिस्ट, रिकॉर्ड, रजिस्टर बोल सकते हैं। लिस्ट बोल सकते हैं, रिकॉर्ड बोल सकते हैं, रजिस्टर बोल सकते हैं। एंटोनिम्स की बात करें, अनलिस्टेड हो सकता है, अनरिकॉर्डेड हो सकता है, अनस्पेसिफाइड हो सकता है। अनलिस्टेड, अनरिकॉर्डेड, अनस्पेसिफाइड बोल सकते हैं। मियाग्री का मतलब होता है थोड़ा, जो अपूर्ण हो उसे हम बोलते हैं। ये एक एडजेक्टिव है। इनएडिकेट बोल सकते हैं, इनएडिकेट जो पर्याप्त मात्रा में नहीं है। डेफिशिएंट बोल सकते हैं, कमी है, शॉर्टेज है। लिटिल बोल सकते हैं, स्केंटी बोल सकते हैं। तो इनएडिकेट हो जाएगा, डेफिशिएंट हो जाएगा, लिटिल हो जाएगा और स्केंटी हो जाएगा। एंटोनिम्स की बात करें, adequate, plentiful, ample, enough. Adequate important, plentiful important और एम्पल अच्छे शब्द हैं, एग्जाम में बन सकते हैं। तो एडिकेट हो जाएगा, प्लेंटीफुल हो जाएगा और एम्पल हो जाएगा, इनफ हो जाएगा। ईडियम्स और फ्रेजेज देखते हैं। दस ईडियम फ्रेजेज मैंने आपके लिए दस ईडियम फ्रेजेज कवर की हैं। A cock and bull story, an imaginary story, मनगढ़ंत कहानी, उसको क्या बोलते हैं? A cock and bull story बोलते हैं। A cock and bull story क्या होती है? मनगढ़ंत कहानी होती है, फैब्रिकेटेड स्टोरी बोल सकते हैं। तो a cock and bull story is called an imaginary story, मनगढ़ंत जो कहानी होती है, जो हम मनगढ़ंत ही बोल देते हैं। जैसे बोलते हैं ना, जैसे दादाजी कहानियाँ सुनाते हैं कि मैं गांव से जा रहा था, चौराहा आया, चौराहे पे मैंने पैर रख दिया, पैर रखते ही मेरे भूत पीछे पड़ गया। अब वो जो भूत पीछे पीछे मेरे जा रहा है, जैसे ही मैं घूम जाऊं, मेरे साथ में मैं मीठा भी ले रखा हूँ, अगर मैं घूम जाऊँ, घूमते तो वो मेरे को मार देगा, लेकिन रस्ते रस्ते चलेंगे तो वो नहीं मारेगा। रस्ते रस्ते चल के और मैं घर आ गया, मैं बच गया। क्या होती है कोक एंड बुल स्टोरी होती है, मनगढ़ंत कहानियाँ होती हैं।
A cool head, a calm judgement. Cool head एकदम काम जजमेंट, एकदम शांति से किया हुआ जजमेंट, उसे बोलते हैं a cool head, a calm judgement, एकदम शांत, साइलेंस वाला, एकदम शांति से करा हुआ judgement. I don't know how you manage to keep such a cool head in such a stressful office. एकदम से आराम से कैसे इतने सारे जजमेंट कर लेते हो, कैसे कर लेते हो आप, जबकि इतना सारा प्रेशर रहता है, ये सब कुछ रहता है, तो उसे बोलते हैं cool head, calm judgement. To come to grief, to be ruined, to fail, नष्ट कर देना, फेल भी बोल सकते हैं। तो to come to grief, to be ruined, to fail. The Italian champion was in second position when he came to grief on the third lap. तो टू बी रुइंड या टू फेल हो जाएगा। To cut a sorry figure, to cut a sorry figure, to produce a poor result, खराब रिजल्ट देना, उसे क्या बोलेंगे? To cut a sorry figure, एक खराब रिजल्ट देना, to cut a sorry figure. You will cut a sorry figure at the job interview if you wear jeans. Jeans पहन के जाओगे तो सही निकलेगा, जीन्स मत पहन के जाना वहां पे, ये सेंस इसमें निकल रहा है। An open book, an open book, straight forward and honest dealing, उसको क्या बोलते हैं? एकदम से बोलते हैं साफ सुथरा है, एकदम ऑनेस्ट, एकदम ईमानदारी से सारे काम हो रहे हैं, उसको बोलते हैं एन ओपन बुक है, straight forward and honest dealings. Give the game away, give the game away, give out the secret unintentionally, मतलब सीक्रेट बता देना लेकिन इंटेंशन नहीं था बताने का, जानबूझ कर नहीं बताए, अपने आप पता लग गए, मतलब जान जैसे गलती से हम बता देते हैं ना सीक्रेट, उसको बोलते हैं। तो give the game away, give out the secret, लेकिन जानबूझ के तो नहीं बताए। Build castle in the air, day dream बोलते हैं जो हवाई किले हम बनाते रहते हैं, उसे क्या बोलते हैं? Build castle in the air. मैं जब राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी में सेलेक्ट हो जाऊंगा तो मेरी इतनी सैलरी होगी, ये होगा, उसके बाद में मेरे को ये सैलरी बढ़ती जाएगी, इतने सारे पैसे मिलने लग जाएंगे, फिर मैं गाड़ी ले आऊँगा, ये कर लूँगा, वो। ये क्या है? ये बिल्ड के कासल इन द एयर है, हवाई किले बनाना। हवाई किले बनाने से थोड़ी होगा, पढ़ने से होगा, स्टडी करने से होगा। पहले काम करना है, सोचना तो उसके बाद में है, जो गाड़ी लानी है, जो करना है, तो जॉब लगने के बाद तो वो करना ही करना है। सोचने में ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, पढ़ने में लगाना है। ऑल एट सी, पजल्ड जो होता है उसे बोलते हैं all at sea, puzzled, all at sea, puzzled. In a nutshell, in brief, ऐसे बोलते हैं ना यार इतना टाइम नहीं है, तू आधा एक घंटा लेगा, इन ए नटशेल बोल दे, ब्रीफ में बोल दे जो तेरे को बोलना है, दो पाँच मिनट में बता दे, ब्रीफ में बता दे तेरे को क्या बताना है, क्या स्टोरी है, क्या कहानी है, पूरा सब कुछ पाँच मिनट में, दो मिनट में तू बता, तो इसे बोलते हैं in a nutshell, in brief, tell me the story in nutshell, मतलब एकदम ब्रीफ ब्रीफ बता दे।
Hue and cry raise alarm, hue and cry raise alarm. The workers raised a hue and cry against the new rule. नया रूल आ गया तो वर्कर्स ने क्या किया, हो हल्ला कर दिया, ये क्या नया नियम है, ऐसे है, ये कपड़े पहनने पड़ेंगे, हम नहीं पहनेंगे ये कपड़े, हम तो जैसे काम कर रहे हैं वैसे ही करते आएंगे। ह्यू एंड क्राई कर दिया उन्होंने, रेज अलार्म हो गया। तो 10 ईडियम्स और फ्रेजेस देखिए। अब हम 4 कंफ्यूजेबल वर्ड्स हमारे कवर करते हैं। Cease, C E A S E, cease verb होती है मतलब रुकना, सीज वर्ब रुकना। He ordered his man to cease fire, रुकना या रोकना हो सकता है। तो सीज उसने ऑर्डर दिया, जो वर्क ऑर्डर्स दिया क्या दिया, सीज फायर करने के लिए, रोकने के लिए। सीज वर्ब हो जाएगी, he ordered his man to cease fire. एक होता है seize, S E I Z D, जब्त कर लेना, जब्त करना। He suddenly seize the lead in the final lap of the race, तो सीज यहां पे जब्त कर लेना हो जाता है। स्पेलिंग जरूर ध्यान रखना। इन्वेंट का मतलब होता है आविष्कार करना, और आविष्कार उस चीज का करना जो पहले से मौजूद नहीं थी। जैसे पेन है, पेंसिल है, ये पहले से नहीं थी, इनका इन्वेंट हुआ है, टीवी का इन्वेंट हुआ है, इन सब चीज़ों का इन्वेंट होता है। डिस्कवर वो होता है जो पहले से मौजूद था। जैसे भारत क्या हुआ है, भारत डिस्कवर हुआ है, भारत की खोज हुई है, डिस्कवर उसे हम बोलते हैं। पहले से भी तो था भारत, ऐसे थोड़ी कि भारत नहीं था। वास्को डी गामा अगर खोज नहीं करता तो भारत तो होता ही नहीं, ऐसा थोड़ी है, भारत तो भारत ही रहता, ये सब हम लोग भारतीय ही कहलाते। तो वो सारा सब कुछ पहले से ही मौजूद था, वास्को डी गामा ने बोल दिया कि ये भारत है, बस इतना सा। तो इन्वेंट आविष्कार करना, Thomas Edison invented the phonograph, और डिस्कवर खोज करना। We are trying to discover the truth about his disappearance, तो डिस्कवर का मतलब खोज करना हो जाएगा। पास्ट नाउन है, अतीत को बोलते हैं, पास्ट नाउन है अतीत। Forget the past, forget the past. Past का मतलब होता है जो गुजर चुका है, गुजरा हुआ है। जैसे एग्जाम में कई बार फ्रेज भी पूछ लेते हैं, passed away, he passed away मतलब उसकी डेथ हो चुकी है, पास्ड अवे आ जाता है। किक द बकेट आ जाता है। किक द बकेट का भी मतलब यही होता है, किक द बकेट का मतलब पास्ड अवे, डेथ हो चुकी है। किक द बकेट या पास्ड अवे दोनों का सेम ही मतलब होता है, मतलब उसकी डेथ हो चुकी है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, कई बार रिपीट हुआ है। तो पास्ट गुजरा हुआ बोल सकते हैं, he passed from here. T H R O U G H, through का मतलब प्रीपोजिशन हो जाएगा में से। You can get good results through hard work, hard work करोगे तो अच्छा रिजल्ट आ जाएगा, तो थ्रू में से। एक होता है threw, T H R E W, फेंक देना, थ्रू का मतलब फेंक देना।
Saying this he threw away the grip outside the door that meant throwing away thousands of rupees. तो यहाँ पे थ्रू का मतलब फेंक देना होता है। ये आपके Hindi English daily dose class 5 हमने कवर की। पीडीएफ DENIL CLASSES के टेलीग्राम चैनल पे शाम को मिलेगी। अब ध्यान से सुनना, 5 आपके हिंदी ENGLISH DAILY DOSE की आक्रमण क्लास हो चुकी है। आगे से जो क्लासेज होंगी वो महाआक्रमण क्लासेज चलेंगी और भी चीज़ें इंक्लूड की जाएंगी। यहाँ पे पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, अनेकार्थक शब्द और काफ़ी सारी यहाँ पे इंक्लूड होंगी। महाआक्रमण क्लासेज अब आपके चलेंगी। 5 क्लास हो चुकी हैं, लगभग 25 क्लासेज जो चलेंगी महाआक्रमण क्लास चलेंगी। और तभी चलेंगी जब आप वीडियो सबको शेयर करोगे, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करोगे। आज का टारगेट है जितना ज़्यादा आपको शेयर करना है। आज के दिन दिन में आपको 20,000 लोग ये वीडियो देख चुके होने चाहिए, इतना आपको करना है। कल से मैं आपके महाआक्रमण क्लास चलाने वाला हूँ। हिंदी ENGLISH DAILY DOSE और शानदार आपके होने वाली है। आज शाम को 7 बजे high court LDC model paper first हो जाएगा। साथ साथ अब आगे से जीके और करंट अफेयर का अलग से वीडियो भी आपको मिलेगा, सारा सब कुछ करवाया जाएगा। हाईकोर्ट एलडीसी का कंप्लीट कोर्स DENIL CLASSES पे पहले से अवेलेबल है केवल 399 रुपये में। अलग से टेस्ट सीरीज लेनी है, केवल टेस्ट सीरीज भी आप ले सकते हो, उसकी प्राइस भी कम कर दी है। तो वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर करेंगे, लाइक करेंगे। DENIL CLASSES यूट्यूब चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस करना, ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए वो आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।